तो हलो गाईज वागत आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर और वाइस मैं अपके लिए लिए गया हूग और नई वीडियो जिसके अंदर मैं आप सभी के साथ दिस्किस करने वाला हूँ जैसे आप सबको दिख रहा है आपे बीएड फर्स मिस्टर एग्जामिनेशन फार राइगुलर और हमारा ये पेपर है बीएड फर्स मिस्टर वाल होगा और सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि जो भी बच्चे हमारे बीएड कर रहे हैं कॉलिजिस जो भी एफलिक्टेड है उनिवर्स्टी आफ जम्मो से तो उन सबी बच्चों का ये क्वेशन पेपर है हाली में जो 2023 के अंदर पेपर जो कंड़क्ट हुआ है हमारा तो चाइल्ड हुड और अडॉल्ट संस है जो किशना आप जैसे देख से पेपर का टाइटल उसके बाद कॉर्स नंबर 102 और आपके पास टाइम तीन गंटे होते है और मैक्सिम मार्क 60 आपको देखने को मिलगा इस क्वेशन पेपर के अंदर पैटरन तो आप सबको पता है कि क्वेशन नंबर 1 कंपरसरी है उसके बाद क्या होगा कि हर यूनिट से आपको दो क्वेश लिखने आपने है इसके पर शाट नोट लिखने है प्रावलमस आफ लेट चाइल होड़ि जो है वाब लिखने है लिमिटेशन सा आफ वो गोट्स की जो हमारे सोशल कल्चर थी इसकी लिमिटेशन क्या है ठीक है रोल अफ मीडिया इन रिमूविंग डिस्पैरडिस इन सोस तो है हमारा, discuss the nature of developmental psychology and what is the role of teacher in facilitating development, ठीक है, nature बताना है आपको developmental psychology का, ये six marks का है, और उसके बाद role का है teacher का in the facilitating development में, ठीक है, तो ये six marks का आगया, ठीक है, उसके बाद question number three, हमें से कहाता है कि define individual difference, ये three marks का है, और discuss करने हमने the determinants of individual differences, ठीक है, ये nine marks का है, उसके बाद हमारा आजाता है, यहां पे unit number second, यहां पे भी दो question आए होंगे, इन में से कोई ये करना है आपको, what are the characteristics and hazards of early childhood discuss करना है, आपको इसको ठीक है, और हजार्स क्या है, early childhood के, ये six marks के दोनों है, ठीक है, ये भी six marks का है, और ये भी six marks का है, उसके बाद हमारा fifth कहता है, हम से की describe करना है, अपने Ericsson stage theory of development, ये भी हमारा develop marks का question है, तो आप उपर वाला कर सकते हैं, यहां नीचे वाला ये choice है, उसके बाद unit number third से भी दो question आए होंगे, आपको इन में से कोई एक discuss करना है, discuss the special characteristics of adolescence, तो आप मुझे बताओगे कि regarding to WHO, adolescence age होती है, वो कहां से लेके कह हमां तक होती है, comment section के अंदर जोड़ बताओगे, and also discuss the problem of adults and stage, ठीक है, तो ये 6-6 marks का है, मतलब special characteristics of adults and 6 marks का है, और ये जो आपको दिख रहा है, also discuss the problem of adults and age, तो ये भी हमारा जो है, वो 6 marks का है, उसके बाद हमारा आता है question number seven, explain the theory of cognitive development along with its education and implication, तो ये हो गया हमारा 6-6 marks का, उस उसके बाद हमारा unit number four, यहां पे भी दो question आपको देखने को मिलेंगे, कोई ये करना है, discuss the various factors that can affect personality development, तो कौन-कौन से ऐसे factor हैं, जो कि कि किसी भी personality की development के लिए effect कर सकते हैं, तो आप सबको बताने है, ये हमारा 12 marks का है, उसके बाद इसी के साथ हमारी choice है, choice के अंदर यहां पे आजाता है, explain the various factors that lead to marginalization and their effect on personality development, तो ये 6 marks का है, ये factor जो है, वो 6 marks का है, और effect on personality development, ये भी 6 marks का है, तो guys ये था आज का हमारा question paper, और इसकी PDF के लिए आपको मुझे ने मैंने बता दिये कि आपको कहां जाना है, आपको जाना है हमारे telegram channel पर, उसके लिए आपको लिंक जा आपके इसको जाइन कर सकते हैं, वहाँ से इसकी PDF भी डाउनलड कर सकते हैं guys, so bye guys, मिलते हैं अगली वीडियो में, have a good day